Hello friends, very good morning. This is M L Chaudhary from Sikar Rajasthan. आप देख रहे हैं top trending GK the Hindu vocabulary helping a lending hand का एक खास सेशन, जहां अपन पढ़ेंगे वोकेब के कुछ खास शब्द, साथ ही साथ उनके कुछ सिनोनिम्स और एंटोनिम्स। रोज की तरह फिर नहीं कहना पड़े, एक इस मेहनत के लिए लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जाकर इन वर्ड से रिलेटेड अगर आपको कुछ वर्ड्स आते हैं तो वहाँ कमेंट कर बताना नहीं भूलें। आइए बच्चे आज का सेशन स्टार्ट करते हैं systematic. The very first word is cue. Cue का मतलब होता है एक एक्शन या ऐसा इवेंट जो एक सिग्नल होता है किसी भी व्यक्ति के लिए कुछ करने के लिए। जैसे कहते हैं मैं जैसे हाथ से इशारा करूं आपको क्यू दूं, वैसे ही आप शटर गिरा देना, ठीक है। तो दैट इज क्यू. क्यू का मतलब होता है इशारा। ऐसा ही कुछ इशारा दिया है आरबीआई ने गवर्नमेंट को और बाकी बचे हुए बैंकों को, ताकि वो जो अपने फाइनेंशियल लॉस में चल रहे हैं उससे कहीं ना कहीं बचकर बाहर निकल सकें। तो the RBI has given the government the cue for a fiscal support plan. उसने एक इशारा किया है, एक तरीका दिया है, प्लान दिया है, एक हिंट दिया है, इंडिकेशन दिया है या फिर सिग्नल दिया है। तो very first word is a cue. इससे ही मिलता जुलता एक वर्ड होता है बच्चे hue, H U E hue. H U E hue का मतलब होता है कलर, रंग, ठीक है। तो क्यू एंड ह्यू, क्यू यानी इशारा, सिग्नल, और ह्यू यानी रंग। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ जाइए। आज का नेक्स्ट वर्ड है कॉम्बैट। कॉम्बैट का मतलब होता है लड़ाई या फिर संघर्ष या फिर सामना, विशेषतः युद्ध में। जैसे अभी we all are combating with COVID nineteen, अभी हम लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं या फिर मैं कहूँ संघर्ष कर रहे हैं कोविड नाइन्टीन के साथ। तो फाइटिंग और a fly fight specially during a time of war. The police are planning, police plan कर रही है स्टर्नर मेजर्स यानी और कठिन कड़े प्रावधान, टू कॉम्बैट क्राइम, क्राइम से लड़ने के लिए, दो दो हाथ करने के लिए, उससे फाइट करने के लिए। बहुत अच्छा वर्ड दिए जा रहा हूँ, दैट इज कन्फ्रंट करने के लिए, फेस या फिर क्राइम को एनकाउंटर करने के लिए। ये सारे के सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अच्छा वर्ड है कन्फ्रंट, या फिर एक फ्रेज भी यूज हो सकती है grapple with, grapple with, G R A double P L E with. Next word की तरफ बढ़ जाइए कॉम्बैट के बाद। आज का अगला और वर्ड ऑफ द डे है दैट इज जेनरस। इस वर्ड को बहुत ध्यान से पढ़ना है। जेनरस एक ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है जो उदारचित होता है। इंडिया की बात करूं तो मैं फिलहाल रतन टाटा सबसे ऊपर आते हैं इस लिस्ट में। एक बार रतन टाटा के लिए जय हिंद जरूर लिखना कमेंट में। Ratan Tata happy to give more money, help etcetera than is usual और एक्सपेक्टेड, यानी जितनी सहायता की जरूरत थी, यूजुअल थी, उससे कहीं ज़्यादा, एक्सपेक्टेड से ज़्यादा दे देने वाला आदमी, अप्रत्याशित रूप से सहायता आदि देने में प्रसन्नता अनुभव करने वाला, ऐसा उदारचित, बिरला कह सकते हो जिसको। It was very generous of your parents, तुम्हारे पिताजी की ये बहुत बड़ी दयालुता थी या बहुत दयालु निकले, to lend us all that money, कि उन्होंने हमें इतना पैसा लगभग उधार दे दिया। नेक्स्ट देखो जरा, इसके सिनोनिम्स बड़े इंपॉर्टेंट है, एक एक वर्ड पूछा जाता है एग्जाम में। लिबरल, लेनियंट, मैग्नानिमस, एम से दो वर्ड है, मैग्नानिमस और मुनिफिसेंट, मैग्नानिमस और मुनिफिसेंट, उदारचित। बाउंटीफुल, वैसे बाउंटीफुल का अर्थ होता है बहुत ज्यादा, प्लेंटीफुल भी होता है।
भला आदमी बेनेवोलेंट या फिर चैरिटेबल, जो चैरिटी करते चलता है, दान करते चलता है। तो ये सारे के सारे वर्ड उदारचित के लिए हैं। उल्टा हो जाएगा कंजूस। कंजूस बोले तो close fisted, miserly, niggardly, parsimonious, stingy, penny. Penny बोलते हैं अपन पेन्यूरियस, पेनी पिंचर जिसको कहते हैं कंजूस, पेन्यूरियस, अनचैरिटेबल। तो ये सारे के सारे इसके एंटोनिम निकल के आते हैं। इस पूरी की पूरी लिस्ट को आप उतार के रख लीजिए। साइनो और एंटो की बहुत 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 महत्वपूर्ण है, किसी भी एग्जामिनेशन में एक वर्ड आवश्यक रूप से पूछा जाता है। चलो जेनरस बोले तो Ratan Tata. Next word overarching, ये आज का नया वर्ड है ओवर आर्चिंग। ओवर आर्चिंग का मतलब कोई भी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट हो, अति महत्वपूर्ण हो जो, because it affects include और इन्फ्लुएंसेज मैनी थिंग्स, क्योंकि ये इंक्लूड करके चलती है, समावेशित करके चलती है बहुत सारी और दूसरी चीजों को, यानी कॉम्प्रिहेंसिव है, एक्सटेंसिव है, समावेशी है, इंक्लूसिव है, या ऑल एम्ब्रेसिंग यानी सबको गले लगाकर चलने वाली है, सबको शामिल करके चलने वाली है। महत्वपूर्ण के लिए दो और वर्ड क्रूशियल, मोमेंटस और मोनुमेंटल, दोनों ही काफी इंपॉर्टेंट वर्ड बनते हैं भाई, मोमेंटस और मोनुमेंटल अति महत्वपूर्ण के लिए। जैसे क्या कह रहे हैं, द ओवर आर्चिंग ऑब्जेक्टिव, ये भैया आज के आर्टिकल से उठाया गया है। The over arching objective, objective का मतलब होता है लक्ष्य या उद्देश्य, यानी ओवर आर्चिंग यानी बहुत ही महत्वपूर्ण जो अपना टारगेट है, now should be to keep the economy, उसको क्या करना चाहिए कि इकोनॉमी को एफ्लोट करना चाहिए। एफ्लोट का मतलब चलायमान रखना चाहिए, बाय डिप्लॉइंग, काम में लेते हुए, तैनात करते हुए, ऑल द इंस्ट्रूमेंट्स, आरबीआई के पास जो भी संसाधन है, एट द आरबीआई कमांड, वो आरबीआई की कमांड के तहत दे दिए जाएं। क्या कह रहा है सरकार, क्या कर सकती है अभी, जो सबसे महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव है वो क्या है भाई कि इकोनॉमी को भी एफ्लोट रखा जाए। इसके लिए क्या किया जाए, सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको डिप्लॉय कर दिया जाए, लगा दिया जाए एट द आरबीआई कमांड, यानी आरबीआई की निगरानी में। तो ऐसी स्थिति में अपन क्या कर सकेंगे, इस इकोनॉमी को एफ्लोट मेंटेन कर सकेंगे। तो यहाँ से अगला वर्ड आ जाता है, देखो अभी भी जो अपन ने पढ़ा है डिप्लॉय। डिप्लॉय का मतलब होता है, वैसे तो अगर सेना की बात करूं तो सेना या हथियारों को संभावित लड़ाई के लिए तैयार कर देना या तैनात कर देना, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं यहाँ सेना तो तैनात होने से आरबीआई का इकोनॉमी सुधरेगा नहीं, तो क्या करेंगे, to use something in a useful and successful way, किसी वस्तु का प्रभावी ढंग से इस्तेमाल करना, इसके लिए यहाँ इस कंटेक्स्ट में वर्ड डिप्लॉय यूज हुआ है। वही सेम एग्जाम्पल है, the overarching objective now should be to keep the economy afloat by deploying all the instruments, यानी सारे इंस्ट्रूमेंट्स जितने भी अपने पास संसाधन है उनका प्रभावी इस्तेमाल करना चाहिए आरबीआई के निर्देशानुसार। डिप्लॉय का अर्थ यहाँ हो जाएगा यूज और यूटिलाइज या टेक एडवांटेज ऑफ, किसी चीज का लाभ उठाना या अवेल वन सेल्फ ऑफ।
नेक्स्ट वर्ड बढ़ जाइए जरा, स्टैंड स्टिल। स्टैंड स्टिल जो अभी स्टैंड स्टिल चल रहा है लॉकडाउन के अनुसार, यानी एक ऐसी सिचुएशन जहां कोई मूवमेंट नहीं हो, नो प्रोग्रेस, नो एक्टिविटी, सब कुछ ठहर सा गया हो, ऐसी सिचुएशन कहलाती है ठहराव, विराम या फिर स्टैंड स्टिल। ठीक है, मैं कहूँ the traffic as is at या has come to a complete standstill, यानी traffic is at a complete standstill, यानी पूरी तरह से रुक गया है ट्रैफिक, अब होल्ट हो गया है, उसको डेड स्टॉप है या फिर स्टॉप हो गया है, तो ये इसके सिनोनिम के लिए काम में आ जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड देखिए जरा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, मॉरेटोरियम। मॉरेटोरियम का मतलब क्या होता है? जैसे ए, किसी गतिविधि पर अस्थायी प्रतिबंध, जैसे अभी तीन महीने के लिए प्रतिबंध लगा हुआ है कि कोई भी बिजली का बिल नहीं लिया जाएगा किसी भी आदमी से, तीन महीने बाद जमा कराना, और किसी भी व्यक्ति विशेष से तीन महीने की इंस्टॉलमेंट या किसी किस्त के लिए दबाव नहीं बनाया जाएगा, तो ऐसी परिस्थिति को कहा जाता है मॉरेटोरियम। मॉरेटोरियम यानी किसी गतिविधि पर अस्थायी प्रतिबंध, विशेषतः शासन की सहमति से, a temporary stopping of an activity specially by official agreement. तो द कन्वेंशन कॉल्ड फॉर, जो कन्वेंशन यानी करार हुआ था, जो समझौता हुआ था, वो किस बात का हुआ था? ए टू ईयर मॉरेटोरियम, दो साल का भाई विशेष प्रतिबंध रहेगा, अस्थायी प्रतिबंध ऑन कॉमर्शियल वेलिंग। वेलिंग यानी ब्लू वेल, जो वेल मछली होती है उसकी जो कॉमर्शियल वेलिंग है यानी उसका शिकार बेचने के लिए जो करना था, उस पर दो साल का पूर्णतः अस्थायी प्रतिबंध है सरकार की सहमति से। एक स्टे है, एम्बार्गो है, बैन है, सस्पेंशन है, पोस्टपोनमेंट है या फिर एडजोन, स्थगन है, एडजोनमेंट है। ये सारे वर्ड्स इसके सिनोनिम के लिए यूज कर सकते हैं। आइए जरा, बहुत अच्छा एक फ्रेज यूज हुआ आज, प्रोपअप। प्रोपअप का मतलब क्या होता है? किसी भी व्यक्ति को संभाल लेना या किसी भी परिस्थिति को संभाल लेना। जैसे अभी आरबीआई की परिस्थिति खराब चल रही है तो प्रॉप अप करने की जरूरत है उसको, यानी to stop something from falling और slipping by placing something under और अगेंस्ट इट। आपको पुराने समय में याद होता था तो अपने जो झोंपड़पट्टी वाले मकान होते थे उनको गिरने से बचाने के लिए एक बीम का सहारा लगा देते थे, तो वो उससे प्रॉप अप करते थे उसको। वैसे ही टू गिव हेल्प, एनकरेजमेंट और सपोर्ट टू समवन, किसी व्यक्ति को इस तरह से संभालना भी क्या कहलाता है? प्रॉप अप कहलाता है। जैसे मैं कहूँ his faith propped him up, उसके भरोसे ने उसे संभाला। In times of crisis, crisis यानी संकट के समय में उसका जो खुद पर भरोसा था उसने उसे प्रॉप अप किया, सहारा दिया, संभाल लिया। सपोर्ट करना किसी को, हैंडल करना या मेंटेन करना, ये इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। आगे बढ़ जाइए बच्चे, बहुत अच्छा वर्ड है, एक फ्रेजल है, वर्ब है अबाइड बाई। अबाइड बाई पहले भी आ चुका है, जिसका अर्थ होता है to accept and act according to a law and agreement, यानी किसी नियमों का पालन करना और उनके अनुसार चलना।
You will have to abide by the rules of the club, तुम्हें क्लब के नियमों को पालन करना होगा, उनके अनुसार चलना होगा। पालन करने के लिए बहुत अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं। विद प्रेपोजिशन याद कीजिए, comply is followed by with, obey, follow, stick और एडहेयर के बाद यूज होता है प्रेपोजिशन है टू। तो ध्यान रखना स्टिक टू, एडहेयर टू और कंप्लाई विद। बात कर लेते हैं इसके कुछ एंटोनिम्स की। तो एंटोनिम्स की बात करूं तो कानून तोड़ना, ब्रीच, वैसे ब्रीच का अर्थ होता है भंग करना, तोड़ना, ट्रांसग्रेस, कॉन्ट्रावीन, फ्लाउट, वायलेट और इनफ्रिंज। तो <clears throat> इस तरह यहाँ कुछ आपको एग्जाम्पल मिल रहे हैं कानून तोड़ने के लिए, और अबाइड बाय के हो जाएंगे ये एंटोनिम। आज का लास्ट वर्ड है इनएविटेबल। इनएविटेबल का मतलब होता है ऐसी कोई भी चीज जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता, रोका नहीं जा सकता। फिलहाल तो कोविड नाइनटीन हो रहा है ऐसा, ठीक है, जिसको रोका नहीं जा सकता, टाला नहीं जा सकता, अटालनीय, अपरिहार्य। With more cars on the road traffic jams are inevitable. अगर कारों की संख्या बढ़ेगी तो फिर ट्रैफिक जाम कोई भी नहीं रोक पाएगा, वो तो फिर होना ही है। इमिनेंट है, श्योर है, सर्टेन है, स्केप नहीं किया जा सकता, इनस्केपेबल है, इल्यूड नहीं किया जा सकता, इनइल्यूडिबल है, इनएविटेबल है, इंडिस्पेंसिबल यानी आवश्यक, अति आवश्यक, इनएलिनेबल है, उसको रोका नहीं जा सकता। डियर स्टूडेंट्स, कैसा लगा सेशन? शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, सभी तक ये पहुंचाइए ताकि हमारा भी हौसला और उत्साहवर्धन बढ़ता रहे। देखते रहिए Top Trending GK। मैं एम एल चौधरी।